तो यहाँ पर मैंने पाँच उबले हुए अंडे ले लिए हैं। अंडे को बस हमें बॉईल कर लेना है और अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए छन्नी पे रख के मैं अंडे को यहाँ पर ग्रेट कर लूँगी। बहुत ही आसानी से ये हो जाते हैं। ये देखिए इस तरह से सारे अंडे को हम इसी तरीके से ग्रेट कर लेंगे। और सारे अंडे मैंने इस तरह से देखिए ग्रेट कर लिए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे। तो पहले हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोथमीर, एक छोटी सी प्याज बारीक कटी हुई, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और यहाँ पर मैंने दो से तीन कढ़ी पत्ता लिया था, उसे भी बारीक कट कर लिया। साथ में नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। वन फोर टीस्पून ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर टी स्पून धनिया पाउडर। साथ में ऐड करेंगे चावल का आटा यानी राइस फ्लोर एक टेबलस्पून और एक टेबलस्पून ऐड करेंगे बेसन। और अब ये सारे मसाले अंडों में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बहुत ही अच्छे सारे मसालों का, साथ ही में बेसन, राइस फ्लोर से ये बहुत ही कुरकुरे बनेंगे। प्याज का बहुत ही अच्छा ये अंडे के पकौड़े में टेस्ट आता है। तो ये देखिए सारे मसाले को मैंने अंडे में अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक अंडा, मैंने इस तरह से फोड़ लिया है। तो पहले हम इसमें आधा ही डालेंगे, बस हमें बाइंडिंग करना है तो हमें आधे ही अंडे की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये आधा अंडा मैंने फेंटा हुआ इसमें डाल दिया है और अब ये अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। इससे हमारे जो अंडे के पकौड़े हैं वो टूटेंगे भी नहीं, बाइंडिंग भी अच्छे से होंगे। और ये देखिए हमें पानी मिलाने की इसमें ज़रूरत नहीं है, बस अंडे का फेंटा हुआ आधा हिस्सा मैंने इसमें डाल दिया है और ये इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो बस अब हमारे अंडे का पकौड़ा बनने के लिए तैयार है। तो अब हम इसके पकौड़े तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर एक से डेढ़ टेबलस्पून जितना हम ले लेंगे अंडे का पकौड़ा जो हमने तैयार किया है। यहाँ पर आप छोटे बड़े जैसे या शेप जैसा आपको चाहिए वैसे आप खुद तैयार कर सकते हैं इस तरह से। तो पहले तो हम इसे अच्छे से टाइट गोल शेप दे देंगे और हाथों पर इसे रखकर इस तरह से प्रेस करेंगे। ये देखिए इस तरह से। बस ये हमारा तैयार हो गया है egg pakoda फ्राई करने के लिए। तो इसे हम एक प्लेट में रखते जाएंगे और सारे पकौड़े को हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो ये अब हम तेल गरम करने रख देंगे। तो यहाँ पर ये मैंने पाँच उबले हुए अंडे लिए थे, उसमें मेरे दस पकौड़ा तैयार हुए हैं। तो जब तेल अच्छा गर्म हो जाएगा तब हम ये पकौड़ा को फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें करना है, एकदम हाई फ्लेम पर नहीं। बस तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें पकौड़े को डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे करेंगे फ्राई। तो पहले हम एक तरफ से फ्राई होने देंगे। जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएगा तब हम इसे पलट लेंगे दूसरी तरफ से और दूसरी तरफ से भी अच्छे से हम इसे फ्राई होने देंगे।
देखिए हल्का हल्का इस पर गोल्डन कलर आने लगा है तो ये हमने पलट लिया। अब दूसरी तरफ से भी अच्छे से होने देंगे, फिर पलट कर दोनों तरफ से अच्छे कुरकुरे होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो ये थोड़ा डार्क कलर हो गया है। अब यहाँ पर भी पलट कर हम इसे इस तरह से गोल्डन ब्राउन कलर कर लेंगे। अंदर से भी बिल्कुल पके हुए और बहुत ही टेस्टी egg pakoda. तो ये सारे पकौड़ों को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे और तेल निथार कर हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं ये पकौड़ों को सर्व कर रही हूँ सॉस के साथ। बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाला स्नैक है, तो आप भी इसी तरीके से ये स्नैक की रेसिपी ज़रूर बनाएं। और सारे पकौड़ों को इसी तरीके से फ्राई मैंने कर लिया है। और गर्मा गर्म ये पकौड़ा मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। हल्का हल्का गर्म है ये। और ये देखिए अंदर से पूरा अंडे से फील किया हुआ, बहुत ही टेस्टी। तो आप भी इसी तरीके से ये एग पकौड़े की रेसिपी ज़रूर बनाएं और गर्मा गर्म आप भी ये पकौड़ा सर्व कीजिएगा इसी तरीके से सॉस के साथ, जैसे मैंने किया है इस तरह से। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।